नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने ऑनलाइन संस्थान Pariksha Plus में। बच्चों, अभी राजपत्र जो आपने देखा होगा भारत सरकार का, crpf की वैकेंसी को लेके एक लाख तीस हज़ार, लगभग एक लाख उनतीस हज़ार नौ सौ उनतीस जो पद हैं, इसके बारे में बहुत सारी चर्चाएं बहुत सारे प्लेटफॉर्म पे चल रही हैं कि ये फेक है या real है। और इसी के लिए मुझे भी इसका स्पष्टीकरण देने के लिए कि कहीं ना कहीं ये जो वैकेंसी है यह आपके लिए real वैकेंसी है, फेक नहीं है। किस तर्ज पे मैं ये बोल रहा हूँ कि ये real है, क्यों आ सकती है, वो सारी ही जानकारी लेके सब कुछ आपको इस वीडियो में समझाने आया हूँ। यदि आप ssc gd constable या फिर आप crpf की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये बहुत ही महत्वपूर्ण सेशन है, बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। आप अगर चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो आप लोग आप लोग एक बार लाइक अवश्य कर लीजिएगा। देखते हैं भारत का राजपत्र जो द गैजेट ऑफ इंडिया की बात की गई है, ये 5 अप्रैल का यहाँ पे गैजेट है। गृह मंत्रालय के द्वारा एक अधिसूचना जारी किया गया था। इसको लेके बहुत सारी चर्चाएं हैं, बहुत सारे लोग बिना किसी उसके बोल दे रहे हैं कि ये फेक है। फेक तो बिल्कुल नहीं है क्योंकि ये भारत के राजपत्र से ही निकला हुआ है। हाँ, इसकी इंफॉर्मेशन के बारे में लोग बोल रहे हैं कि ये एक लाख तीस हजार वैकेंसी के बारे में बोल रहा है, एक उनतीस नौ सौ उनतीस, ये फेक है। इसको मैं सबसे पहले संपूर्ण समझाता हूं कि ये क्या है, राजपत्र है क्या, किसके बारे में कहा गया है, और उसके बाद आप खुद समझ जाओगे कि है क्या ये। अभी शुरुआत से इसको देखें तो इसमें लिखा क्या है कि केंद्रीय सरकार केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल अधिनियम उन्नीस सौ उनचास, मतलब crpf के उन्नीस सौ उनचास अधिनियम धारा छाछठ की जो 18 की उपधारा 1 द्वारा प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल समूह गा, जो समूह गा की भर्तियां होती हैं, ग्रुप सी जिन्हें बोलते हो, साधारण ड्यूटी जिसे जीडी जनरल ड्यूटी आप लोग बोलते हो, तकनीकी या ट्रेड्समैन, crpf की जो ट्रेड्समैन की वैकेंसी निकली है उसे सारे कॉडर की भर्ती नियम 2010 जो अभी तक ये चलता था, ये नियम 2010 के अंतर्गत सारे नियमावली थी, सारी भर्तियां इस नियम के अंतर्गत आती थी। किसके अंतर्गत? वर्ष 2010 का जो नियम बना हुआ था इसके अंतर्गत। इस 2010 के नियम के बदलाव के लिए ये एक राजपत्र दिया गया है, जिसमें अब जो नई भर्ती होगी, अब जो इसमें नए रिक्रूटमेंट होंगे वो नया नियमावली के आधार पे आएंगी, उसका स्पष्टीकरण इसमें दिया गया है। आगे अगर आप पढ़ेंगे तो जहां तक कि उनका संबंध कांस्टेबल साधारण ड्यूटी के पद से है, उन बातों के सिवाय अधिक्रांत करते हुए जिन्हें ऐसे अतिक्रमण से पहले किया गया है या करने का लोप किया गया है, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल से साधारण ड्यूटी कार्डर समूह का पद में कांस्टेबल के पद पर भर्ती की पद्धति का विनियमन करने के लिए निम्नलिखित नियम बनाती है। जो अभी तक 2010 से चलता आ रहा है अधिनियम उन्नीस सौ उनचास के तहत, वो अब क्या है 2023 से नए नियम बनेंगे। वो नए नियम क्या बनेंगे उसके बारे में यहाँ पे दिया गया है चार पांच लाइन में, मैं इसे पढ़ के बता देता हूं।
संक्षिप्त नाम और प्रारंभ, जो ये अब वैकेंसी निकलेगी बच्चों वो किस नाम से निकलेगी, इन नियमों का संक्षिप्त नाम केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल कांस्टेबल साधारण ड्यूटी साधारण ड्यूटी कॉडल समूह पद भर्ती नियम 2023 है। ठीक है, यह बात समझिएगा। और मैक्सिमम जो वैकेंसीज निकलेंगी वो crpf के नाम पे ही निकलेंगी, ये भी इसमें साफ साफ स्पष्टीकरण इसका दिया गया है। ये राजपत्र में इनके प्रकाशन की तारीख से प्रवृत्त होंगे। राजपत्र में इसका प्रकाशन 5 तारीख को ही हो गया है, मतलब ये नियम अब हो गया, क्या हो गया, लागू हो गया है। अभी तक ये एसएससी निकालती थी, एसएससी ही निकालेगी, ऐसा नहीं कि कोई और निकालेगा, बट अभी तक इसका नाम लोग ssc gd बोलते थे, अब एसएससी भी इसका नाम crpfgd ट्रेड्समैन के नाम से इस वैकेंसीज को निकालेगी। इसमें पद की संख्या, वर्गीकरण और वेतन मैट्रिक्स में स्तर, इसको जो दिया है अब नए नियम के हिसाब से क्या होना चाहिए वो इनके जो उपाबद्ध अनुसूची के स्तंभ 2 और 4 में विनिर्दिष्ट है, मतलब कि ये अपेंड किए हुए हैं, कहां लगाए हुए हैं, इसी अनुसूची में ये अगर आप देखोगे यहाँ पे तो इसी में जो ये लगाने की बात कर रहे हैं, इसमें ये सारी जानकारी यहाँ पे देने की बात कर रहे हैं। ठीक है, ये सारी चीजें कि नीचे कॉलम में जो दिया हुआ है, कॉलम 2 कॉलम 3, उसकी बात कर रहे हैं कि नीचे दिया हुआ है, ये मैं अभी आपको दिखा देता हूं। उसके बाद भर्ती की पद्धति क्या होनी चाहिए, आयु सीमा क्या होनी चाहिए और अर्हताएं क्या होनी चाहिए, ये कॉलम 5 और कॉलम 13 में दिया हुआ है, 5 से लेकर 13 तक दिया हुआ है। अनुरक्षण क्या है, ज्येष्ठता क्या है और निहल-, निरहतता क्या है, ये सारी चीजें नीचे दिया गया हुआ है। भारत के अनागरिकों की अपात्रता, जो अभी तक क्या होता था कि जो अपात्र होते थे उनके संदर्भ में यहाँ पे दिया गया है। अधिवर्षिता के बारे में दिया गया हुआ है और शिथिल करने की शक्ति के बारे में इसमें पूरा दिया गया हुआ है। इसको अगर हम ध्यान से देखें तो ये जो अनुसूची आपका दिया है, यही कॉलम 3 से 5 भाग 2 में जो दिया हुआ है, इसमें दिया कांस्टेबल साधारण ड्यूटी पद का नाम होगा, पद की जो संख्या होगी वो एक उनतीस नौ सौ उनतीस, एक लाख उनतीस हजार नौ सौ उनतीस और दो हजार तेईस। यही लोग कह रहे हैं कि यहाँ पे ये स्टार लगाया हुआ है, इसका मतलब ये केवल रेफरेंस पॉइंट से लिया गया है, ऐसा कोई नहीं कि रेफरेंस है। ये राजपत्र में इस वैकेंसी का पूरा जिक्र है और आप आने वाले समय में इस वैकेंसी को सुनोगे भी। 1,29,000 ये बिल्कुल सटीक है। स्टार इसलिए लगाया गया है कि कार्यभार के आधार पर परिवर्तन किया जा सकता है। जैसे इससे पहले आप देख रहे थे ssc gd 70,000 सुनाई दे रहा था, फिर 25,000 आया, उसके बाद बढ़ा के 50,000 कर दिया गया। सिमिलरली ये घटाया बढ़ाया जा सकता है, बट एक उनतीस नौ सौ उनतीस पद प्रस्तावित हैं, इनमें सभी हैं, सबको समूह गा में कर दिया गया है, ग्रुप सी में कर दिया गया है। इसलिए साधारण केंद्रीय सेवा समूह गा अराजपत्रित जो नॉन गेस्टेड होते हैं उनका अनुसूचीय योद्धक के हिसाब से ये किया गया है। वेतन मैट्रिक्स में स्तर जो है इसका लेवल 3 होगा, जो इक्कीस सात सौ से लेके उनहत्तर सौ रुपए तक होगा, और चयन पद या अचयन पद अभी इसमें लागू नहीं होता है, ये पांचवें कॉलम में इसे दिया गया है। सीधी भर्ती किए जाने वाले व्यक्तियों के लिए आयु सीमा, आयु सीमा 18 से जो 23 थी वही है, बाकी जो रिलैक्सेशन है ओबीसी का 3 और बाकी एससी एसटी के लिए 5 साल उसके बारे में दिया गया है। 18 से 23 वर्ष के बीच में अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अभ्यर्थियों की दशा में 5 वर्ष और अन्य पिछड़ा वर्ग के अभ्यर्थियों की दशा में 3 वर्ष शिथिल की जा सकती है, मतलब एक्सटेंड की जा सकती है, बढ़ाई जा सकती है। आयु सीमा अवधारित करने के लिए निर्णायक तारीख वह होगी जो कर्मचारी चयन आयोग द्वारा विज्ञापित की जाए। ये इस बात का प्रूफ है कि आपकी जो वैकेंसी आएगी वो crpf की वेबसाइट से डायरेक्ट नहीं, एसएससी की वेबसाइट से आएगी, क्योंकि वही डिसाइड करेगा कि इसका नियम, इसका जो आ, आ, डेट होना चाहिए वो क्या होना चाहिए, जो इसकी लिमिट होनी चाहिए डेट की, वो कहाँ से एक आठ से काउंट करेगा या एक एक से काउंट करेगा, जैसा कि अभी आप लोग सीजीएल में यहाँ पे ट्विटर कंपेन कर रहे हो। भूतपूर्व जो अग्निवीर, इसे इसलिए बनाया, ये अभी आप पूछोगे फिर ये राजपत्र क्यों निकाला गया जब सारी चीजें सेम है, इसलिए निकाला गया क्योंकि अभी पिछले वर्ष अग्निवीर का कॉन्सेप्ट लेके आई थी भारत सरकार। अब उन अग्निवीरों को कुछ तो फायदा देना है, उनको फायदा देने के लिए ही ये सारे काम किए गए हैं। भूतपूर्व अग्निवीरों के पहले बैच के जो अभ्यर्थी हैं उनके लिए ऊपरी आयु सीमा पांच वर्ष तक क्या कर दी गई है, बढ़ा दी गई है। भूतपूर्व अग्निवीरों के अभ्यर्थियों के लिए ऊपरी आयु सीमा तीन वर्ष तक शिथिल की जाएगी, ये बात समझिएगा। भूतपूर्व अग्निवीर जो पहले बैच के हैं और बाकी जो हैं वो तीन साल के लिए ये किया गया है। सीधी भर्ती किए जाने वाले व्यक्तियों के लिए अपेक्षित शैक्षिक और अन्य अर्हताएं अभी तक भी इसमें टेंथ तक होता था, वही है केंद्रीय सरकार या राज्य सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी बोर्ड या विश्वविद्यालय से मैट्रिक या समतुल्य या भूतपूर्व सैन्य कार्मिकों की दशा में समतुल्य सैन्य अर्हता होना चाहिए। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल में कांस्टेबल जो साधारण ड्यूटी के पद पर भर्ती के लिए शारीरिक और चिकित्सीय मानदंड केंद्रीय सरकार द्वारा समय समय पर विहित स्कीम के अनुसार लागू होंगे। तो जो चलता आ रहा है फिजिकल वैसे ही होगा, मेडिकल भी वैसे होगा और फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट भी होगा, जिसे पीईटी बोलते हो आप लोग। ये आपका जैसे अभी एसएससी के नियम से चल रहा है वो वैसे होगा, उसमें कोई बदलाव नहीं होगा क्योंकि वो एसएससी को डिसाइड करनी है। दूसरी बात, जो अग्निवीर वाले बच्चे हैं उनके लिए पीईटी नहीं होगा, मतलब उनके लिए कोई फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट नहीं होगा, बाकी मेडिकल तो उनका भी होगा। भर्ती के लिए विज्ञापन में उल्लिखित कांस्टेबल के लिए यथा वे शारीरिक दक्षता परीक्षा और लिखित परीक्षा में आरक होना चाहिए, ठीक है। भूतपूर्व अग्निवीरों की शारीरिक दक्षता परीक्षा पीईटी से छूट प्रदान की जाएगी, उनका नहीं किया जाएगा, इस बारे में यहाँ पे दिया गया है। यहाँ पे फिर दिया गया क्या सीधी भर्ती किए जाने वाले व्यक्तियों के लिए विहित आयु और शैक्षिक अर्हताएं प्रोन्नत व्यक्तियों की दशा में लागू होगी या नहीं, तो अभी ये लागू नहीं होता है। जो प्रोबेशन पीरियड है वो पहले की भांति दो साल ही है, बाकी सारी चीजें वही है। और 10% का आरक्षण कांस्टेबल के पद पर सीधी भर्ती के लिए 10% रिक्तियां भूतपूर्व अग्निवीरों के लिए आरक्षित होंगी। 10% जो इसमें नया रिजर्वेशन लेके आएंगे वो अग्निवीरों को लेके आएंगे। आपने देखा होगा मोदी जी ने एक स्टेटमेंट दिया था कि भारत सरकार की सारी नौकरियों में अग्निवीरों को 10 परसेंट का रिजर्वेशन दिया जाएगा। तब 10 परसेंट नहीं बोला गया तो यह बोला गया था रिजर्वेशन दिया जाएगा। ये राजपत्र भी इसलिए निकाला गया है कि अब ये समय आ गया है कि इनको, उनका पहला बैच निकल चुका है, अब इनको क्या दिया जाए, आरक्षण दिया जाए। तो वो 10 परसेंट का आरक्षण के लिए ये राजपत्र दिया गया था। तो इसमें एक लाख उनतीस हजार जो वैकेंसी की बात कही गई है वो बच्चों बिल्कुल सटीक है। आप लोग जो भी तैयारी कर रहे हो अपनी तैयारी में जुट जाओ, लग जाओ, अभी से ही एसएससी ही करवाएगी तो आपका वही आपका मैथ्स पूछेगी, वही आपकी रीजनिंग पूछेगी, वही आपका जनरल अवेयरनेस होगा, और हिंदी या इंग्लिश में से आप कोई भी चूज कर सकते हो, 25 25 25 25 का पैटर्न। हाँ, ये बात अलग है एसएससी थोड़ा बहुत पैटर्न चेंज कर सकती है, लेकिन अभी कोई ऐसी सूचना नहीं है और ना ही कुछ ऐसा नजर आ रहा है कि इसका पैटर्न चेंज हो जाए। तो इसका पैटर्न वही रहेगा 25 25 25 25 से, फिर भी चेंज हो जाता है तो वो हम लोग देखेंगे कि किस आधार पर एसएससी चेंज करता है। बाकी उसी चीज की सारी चीजें इसने क्या लिख दिया है, यहाँ पे इंग्लिश में लिख दिया है, जिसे इंग्लिश में समझना है इंग्लिश में, जिसे हिंदी में समझना है हिंदी में, सारी चीजें इंफॉर्मेशन सेम दी गई है। तो अगर आप जीडी की तैयारी कर रहे हो तो आप Pariksha Plus से जुड़ से जुड़ के अपनी तैयारी को कंटिन्यू कर सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए, बहुत सारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, आपकी तैयारी कैसी होनी है, मैथ्स कैसे पढ़ना है, आपको जीएस कैसे तैयार करना है, आपको हिंदी या अंग्रेजी कैसे तैयार करनी है, रीजनिंग किस तरह से नंबर बढ़ाया जाए, अल्टीमेटली सिलेक्शन कैसे लिया जाए। एक बात आपको समझ में आनी चाहिए कि अगर एक लाख तीस हजार वैकेंसी है बच्चों, है ना, अगर एक लाख तीस हजार वैकेंसी है तो जाहिर सी बात है कि कट ऑफ बहुत नीचे आने वाला है। जो सबसे ज्यादा फायदा मिलने वाला है वो किसका मिलने वाला है, कट ऑफ का। कट ऑफ बहुत ही नीचे आएगा क्योंकि एक लाख तीस हजार पद जल्दी देखने को मिलते नहीं है। एक लाख उनतीस हजार नौ सौ उनतीस, इसमें कितना ही तीस हजार पूरा होने में मात्र कितने पद हैं, इकहत्तर पद ही तो कम है। तो एक लाख तीस हजार अगर इसे लिखा जाए तो कोई बुरा नहीं है, ये एक लाख तीस हजार अगर लिखा जाए तो कोई कुछ भी बुराई नहीं है। इतने पद हैं और इसमें आप देख सकते हो कि कट ऑफ कम से कम 10 से 12 नंबर नीचे आएगा, ये बात क्लियर है। तो अगर आप 100 क्वेश्चन में 55 से 60 क्वेश्चन भी कर लेते हो, जनरल कैटेगरी की बात कर रहा हूं, तो इस बार आपका सिलेक्शन पक्का है। तो आप वो 55-60 नंबर लाने के लिए तैयारी करना शुरू कर दो, बहुत मेहनत करने की आवश्यकता नहीं होगी। बस एक तरफ आप पढ़ ही रहे हो, अगर आप फ्रेशर हो तब तो बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है। एसएससी के लिए कंप्लीट एसएससी, वो चाहे ssc gd की बात हो, चाहे एमटीएस की बात हो, चाहे सीएचएसएल की बात हो, टीम Pariksha Plus सुबह 9 बजे से लेके 11 बजे तक, 9 एएम से लेके 11 एएम तक ये free foundation free foundation batch चला रही है। इसमें उन बच्चों के लिए बहुत बेहतरीन क्लास चलाई जा रही है जो बिल्कुल एसएससी में फ्रेशर हैं, जो एसएससी को बिल्कुल नहीं पता कि इसमें कौन सी नौकरी निकलती है, कैसे तैयारी करना है, कैसे हमें छोटे-छोटे पद से होते हुए बड़े पद की भी तैयारी करते हुए उसे क्रैक करना है। कहने का मतलब ssc से लेके सीजीएल तक सब कुछ आपका A to Z solution 9 AM to 11 AM free foundation class आपकी चलाई जा रही है। कहां पे चलाई जा रही है? Pariksha Plus के यूट्यूब चैनल पे चलाई जा रही है। ये जो आप इस पे वीडियो देख रहे हो इसी पे आपकी चलाई जा रही है, तो आप लोग इस क्लास में जुड़ के अपनी तैयारी को आगे बढ़ा सकते हो। बाकी क्लास में सारी इंफॉर्मेशन मैं आपको देता रहूंगा, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लीजिए। इसके बाद भी यदि आपके कोई प्रश्न रह जाते हैं तो आप कमेंट बॉक्स पे हमसे पूछ सकते हैं, और आप अपना प्यार अवश्य बनाए रखें, लाइक और कमेंट अवश्य करते रहें। फिर मिलेंगे, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का, बहुत बहुत आभार।